Hey guys, welcome back to my channel. पिछले वीडियो में गाइस आपने देखा कि किस तरह आप एक नया IRCTC का अकाउंट आप 2024 में, नवंबर 2024 में आप बना सकते हैं। 2025 का वीडियो मैं नया बनाऊंगा, तो आप चिंता मत करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि IRCTC से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे मिस ना होने पाए। आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि अगर आप अपना पासवर्ड, IRCTC account का पासवर्ड अक्सर लोग भूल जाते हैं और बहुत कमेंट आते हैं मेरे चैनल पर कि पासवर्ड भूल गए, क्या करें क्या करें। तो मैंने एक आध वीडियो बहुत पहले बनाया था, लेकिन अब ऐप कई बार अपडेट हो चुका है, तो अब नया तरीका आ चुका है। तो नए तरीके में हम लोग देखेंगे कि 2024 में अगर आप अपना पासवर्ड भूल गए IRCTC account का, तो वो आप किस तरह अपना पासवर्ड रिकवर कर सकते हैं। तो गाइज आ चुके हैं हम लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर और IRCTC rail connect app को खोलेंगे। खोलने के बाद गाइज कुछ इस तरह की स्क्रीन आएगी सामने। यहाँ पे गाइज देखिए लॉगिन पे ऊपर क्लिक कर देंगे। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह की स्क्रीन आएगी सामने। यहाँ पे देखिए रेड कलर से लिखा रजिस्टर यूजर, उसके ठीक लेफ्ट में छोटा सा लिखा हुआ है पासवर्ड के नीचे फॉरगॉट अकाउंट डिटेल्स। यहाँ पे गाइज क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे क्लिक करते ही IRCTC account का यूज़र नेम या तो याद होना चाहिए या आपको अपनी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी याद होनी चाहिए, ठीक है। इन दोनों में कोई एक चीज़ आपको याद होनी चाहिए। चलिए मान लेते हैं कि IRCTC का यूज़र नेम हम लोग भूल गए, ठीक है, लेकिन ज़्यादातर ईमेल आईडी तो हमें याद होती है और ईमेल आईडी से हम अपने फ़ोन पर, एंड्रॉयड फ़ोन पर लॉगिन भी ज़्यादातर होते हैं। तो हम अपनी ईमेल आईडी गाइज यहाँ पे टाइप कर देते हैं। देखिए गाइज ईमेल आईडी टाइप कर दी। अब कैप्चा कोड सही सही टाइप कर देंगे गाइज, और ये साइन अप नीचे ऐड आ रहा है, ठीक है। ये काले रंग का जो साइन अप आ रहा है ये ऐड आ रहा है, नेक्स्ट का बटन आ रहा है उसके नीचे, ऐड के नीचे लाल कलर का नेक्स्ट का बटन आ रहा है। लोग क्या करेंगे, साइन अप पे क्लिक कर देंगे, सोचेंगे ये बटन है, ये नहीं है, ये विज्ञापन है, ठीक है। तो यहाँ पे ना क्लिक करें, नेक्स्ट पे गाइस क्लिक करते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही देखिए मैसेज आ गया, verification code is sent to your registered email ID, और मेरी ईमेल आईडी स्टार करके लिखी हुई है, ठीक है। तो हम अपनी ईमेल अब गाइस खोलते हैं और ईमेल में देखिए यहाँ पे एक आ गया है ऊपर फिर से टिकट एडमिन इस तरह करके, और यहाँ पे देखिए एक नया ओटीपी आ गया, ठीक है। देखिए तीसरी लाइन में ओटीपी लिखा हुआ है 805874, इसको हम कॉपी कर लेते हैं। अब यूज़र नेम, IRCTC account का यूज़र नेम हम डाल देते हैं यहाँ पे, वो डालना ज़रूरी है, बिना उसके आप पासवर्ड अपना रिकवर नहीं कर पाएंगे। उसके बाद ओटीपी, जो अभी ईमेल पे ओटीपी आया वो ओटीपी गाइस डाल देंगे, और उसके बाद जो है वो हम यहाँ पे न्यू पासवर्ड देखिए क्रिएट कर सकते हैं। तो हम जो है वो अपना नया पासवर्ड टाइप कर देते हैं। पासवर्ड में वही एक कैपिटल, एक स्मॉल और एक डिजिट और एक स्पेशल कैरेक्टर, ये ज़रूर होना चाहिए। और उसके बाद गाइस कैप्चा कोड सही सही टाइप कर देंगे। फिर से ये ब्लैक कलर का साइन अप जो आ रहा है ये विज्ञापन है, नीचे लाल कलर के सबमिट बटन पे गाइस क्लिक करना है। देखिए मैसेज आ गया, congratulations your password change successfully, please keep your password safe for future use, यानी हमारा पासवर्ड चेंज हो चुका है। अब हम यहाँ पे देखिए लॉगिन स्क्रीन पे आ गए। हम फिर से अपना अब अपना IRCTC का यूज़र नेम और पासवर्ड डाल करके हम लॉगिन कर जाएंगे। देखिए मैं आपको लॉगिन करके दिखा देता हूँ। तो गाइस देख सकते हैं लॉगिन हो गए हैं और पिन जरूर आपसे फिर से क्रिएट कराएगा। तो हम फिर से एक चार अक्षर का पिन, कोई भी पिन ही हो सकता है, आपके एटीएम पिन से इसका कोई संबंध नहीं है, लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। ये केवल चार अक्षर का लॉगिन पिन है, बार बार आपको डालना पड़ेगा जब आप IRCTC use करेंगे। देखिए हम लॉगिन हो गए हैं गाइस। वापस हम चलते हैं ज़रा अपनी ईमेल पर। और कई लोग पूछते हैं कि सर हम अपनी यूज़र आईडी भी भूल गए, ठीक है, यूज़र आईडी भी भूल गए हैं। तो यूज़र आईडी अगर भूल गए तो देखिए यहाँ ईमेल में ही जब आप सही ईमेल आईडी लिख के भेजेंगे तो ये देखिए यहाँ पे ओटीपी के ठीक ऊपर देखिए मेरी यूज़र आईडी ये देखिए लिख के भेजी हुई है, मैंने हाईलाइट करके दिखा दिया आपको। तो यूज़र आईडी भी अगर आप भूल गए हैं तो इसी वीडियो से आपका काम हो जाएगा और आप यूज़र आईडी भी यहाँ से अपनी जान जाएंगे दोबारा, क्योंकि कई लोग यूज़र आईडी ही भूल जाते हैं, फ़ोन फॉर्मेट हो जाता है, फ़ोन चेंज हो जाता है तो ऐप भी हट जाता है, तो कोई बड़ी बात नहीं है। इस तरह आप अपनी यूज़र आईडी भी गाइस रिकवर कर सकते हैं और पासवर्ड भी अपना रिकवर कर सकते हैं। तो गाइस यही था एक छोटा सा वीडियो जिसमें मैंने आपको दिखाया कि अगर आप अपना IRCTC का यूज़र नेम और पासवर्ड दोनों अगर भूल जाते हैं तो किस तरह आप रिकवर कर सकते हैं। IRCTC नया अकाउंट किस तरह बनाएं, नवंबर 2024 का अगर मेरा लेटेस्ट वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करके गाइस देख सकते हैं। Thank you so much for watching and bye bye.